क्या आप भी हैं बालों के टूटने, झड़ने और ना बढ़ने की तकलीफ़ से परेशान? तो इसे एक बार बनाएं और आजमा कर देखें। हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ एक ऐसा हेयर ऑयल शेयर करने वाली हूँ जो आपके बालों को लंबा, घना और काला करने के साथ साथ 15 दिनों के अंदर हेयर फॉल को कम्प्लीटली ख़त्म करके उन्हें मजबूत बनाएगा। तो चलिए जानते हैं आपको इसे कैसे बनाना और इस्तेमाल करना है। सबसे पहले हमें चाहिए अदरक। अदरक डैमेज स्काल्प को रिपेयर करके बालों को हेल्दी, शाइनी और मजबूत बनाता है। इसमें मौजूद मिनरल्स और एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज स्काल्प और हेयर रिलेटेड प्रॉब्लम्स को जड़ से ख़त्म करता है। आपको बस एक अदरक के टुकड़े को छीलकर ऐसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेना है। साथ ही हमें चाहिए 5 से 7 कली लहसुन यानी कि गार्लिक की। इसमें मौजूद एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज स्काल्प में ब्लड फ्लो को बढ़ा के नए बालों का ग्रोथ करने में मदद करता है, जिससे बाल लंबे होने के साथ-साथ गंजेपन को भी दूर करता है। इन दोनों चीज़ों को बारीक कट करने के बाद आपको इन्हें एक कांच के जार में डाल लेना है। साथ ही इसमें ऐड कर देना है 5 से 7 क्लव्स यानी कि लौंग। ये हेयर फॉल को रोकने का सबसे स्ट्रॉन्ग इंग्रेडिएंट है। अब एक बर्तन में 100 एम एल के करीब सरसों का तेल लेना है। आप चाहें तो इसकी जगह नारियल का तेल भी ले सकते हैं। तेल हल्का सा गर्म होने पर इसमें हमें ऐड करना है एक बारीक कटा हुआ प्याज यानी कि ऑनियन। ध्यान रहे हमें इस तरह के रेड ऑनियंस का ही इस्तेमाल करना है क्योंकि इसमें सल्फ़र की मात्रा ज़्यादा होती है और सल्फ़र गंजेपन या बालों के ना बढ़ने जैसी प्रॉब्लम्स को दूर करने में बहुत ही हेल्पफुल है। इसे हमें हल्का सा पकाना है, ना ही जलाना है। इस बात का खास ध्यान रखें। करीब 5 मिनट बाद ये जब हल्के गुलाबी रंग के हो जाएं तब आप गैस को बंद करके इसे ठंडा होने के लिए छोड़ दें और ठंडा होने पर इसे छान के इस जार में डाल लें। अब जानते हैं आपको इसे इस्तेमाल कैसे करना है। इस तेल को आपको हफ्ते में 3 बार अपने बालों की जड़ों से लेकर हेयर लेंथ तक लगाना है और हल्के हल्के हाथों से मसाज करना है। साथ ही ध्यान रहे कि इसे रात भर ऐसे ही छोड़ देना है और सुबह इसे शैम्पू करके वॉश कर लेना है। इसके लगातार 15 दिनों के इस्तेमाल से ही आप अपने पुराने से पुराने बालों के झड़ने, टूटने या गिरने जैसी प्रॉब्लम को दूर होता हुआ देख पाएंगे। साथ ही लगातार 30 दिनों के ही इस्तेमाल से आपके बाल 3 से 4 इंच तक बढ़ेंगे। इस ऑयल को आप 2 महीनों तक स्टोर करके रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होगा। दोस्तों आज ही इस ऑयल को बनाएं और इस्तेमाल में लें और आपके रिजल्ट्स भी मेरे साथ ज़रूर से शेयर करें। साथ ही वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।